अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इस लेक्चर में हम SWOT analysis का एक सवाल डिस्कस करते हैं ताकि हमारे SWOT analysis के कुछ कुछ कॉन्सेप्ट्स और बन जाएं। और सवाल देखते हैं कि क्या कहता है। सवाल में लिखा हुआ है कि the following SWOT matrix is prepared by a management trainee. Management trainee ने ये SWOT analysis बनाया है, तो हो सकता है कि कुछ गलतियाँ हो। For Pro Pharma Private Limited, a small company manufacturing pharma products. ठीक है, और ये आपको SWOT analysis बता बना कर दिया हुआ है, strength, weakness, opportunity, threat, management trainee ने बनाया। रिक्वायरमेंट क्या है? Required review the information provided in above matrix and reclassify the information, reclassify the information under the correct heading where necessary. छः मार्क्स, यानी कि जहाँ पर इसमें गलतियाँ हैं तो आप उसको रिक्लासीफाई कर कर बताएं। तो चलें एक एक कर कर डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम स्ट्रेंथ्स को देखते हैं। देखिए स्ट्रेंथ्स में इसने पहली बात लिखी हुई है recent merger of two major competitors, यानी कि हमारे जो कॉम्पिटिटर्स थे उसमें से दो कॉम्पिटिटर्स ऐसे थे जिन्होंने अपने ऑपरेशंस मर्ज कर लिए हैं और वो एक मज़ीद बड़ी और पावरफुल कंपनी बन गई है। अब देखें ये एक एक्सटर्नल बात है, इंटरनल नहीं है। प्लस ऐसा मेरे लिए अच्छा नहीं है, बुरा है। कोई कॉम्पिटिटर इंडस्ट्री से गया नहीं है, बल्कि हुआ ये है कि दो वीक लोग मिलकर एक स्ट्रॉन्ग टीम बन गई है, तो ये मेरे लिए एक्सटर्नल है और एक थ्रेट है, यानी कि ये थ्रेट्स में जाना चाहिए। ठीक है ना, एक्सटर्नल बात है और नेगेटिव बात है। अगर कोई बात एक्सटर्नल और नेगेटिव हो तो वो थ्रेट बन जाती है। तो मेरे पास ये जो recent merger of two major competitors लिखा हुआ है ना, ये एक थ्रेट है, इसको थ्रेट के बॉक्स में होना चाहिए। इसके बाद लिखा हुआ है highly skilled scientists in the workforce. हमारी जो वर्कफोर्स है उसमें हाईली स्किल्ड साइंटिस्ट्स मौजूद हैं, तो ये इंटरनल बात है, ठीक है ना, मेरी अपनी कंपनी से पर्टेन करती है और ये एक पॉजिटिव बात है। अगर इंटरनल बात है और पॉजिटिव बात है तो ये मेरी एक स्ट्रेंथ लाजमी तौर पर है, और अगर ये मेरी स्ट्रेंथ है तो इसका मतलब ये है कि ये जो ट्रेनी था इसने ये चीज़ सही जगह अकाउंट फॉर करी हुई है, स्ट्रेंथ ही है। तीसरा है new scientific discoveries have not yet been fully exploited. I repeat, new scientific discoveries, कुछ नई साइंटिफिक डिस्कवरीज हुई हैं, have not yet been fully exploited, वो मैंने अभी तक एक्सप्लॉइट नहीं करी हैं। इसका मतलब ये एक एक्सटर्नल बात है, साइंटिफिक डिस्कवरीज हुई हैं, साइंस ने कुछ डिस्कवरी करी है, लेकिन मेरी फार्मास्यूटिकल कंपनी ने अभी तक मे बी कोई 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 सामने कोई और डिजीज़ आई है या कोई आ, और बात आई है, लेकिन मेरी कंपनी ने अभी तक उस उसको एक्सप्लॉइट नहीं किया, यानी कि उसका इस्तेमाल नहीं किया। तो मैं इस्तेमाल कर कर और नई और बेहतर दवाइयाँ बना सकूँगा, तो क्योंकि ये न्यू साइंटिफिक डिस्कवरीज मेरे हाथ में नहीं थी, एक एक्सटर्नल बात है और मेरे लिए एक अच्छी बात है, मेरे लिए अपॉर्चुनिटी है, मेरे लिए कोई एवेन्यू, कोई मार्केट खुल रही है, तो मेरे लिए क्योंकि ये एक अपॉर्चुनिटी है, यानी कि एक्सटर्नल है प्लस पॉजिटिव है, तो एक्सटर्नल प्लस पॉजिटिव है तो इसका मतलब वो अपॉर्चुनिटी होगी, ठीक है, कोई नई मार्केट ओपन हो रही है। अच्छा, फिर वीकनेसेस पर आते हैं। वीकनेसेस पे सबसे पहली चीज़ लिखी हुई है slow progress with existing research projects, यानी कि जो मेरे एग्जिस्टिंग रिसर्च के प्रोजेक्ट्स हैं उस पर बहुत स्लो प्रोग्रेस हो रही है, काम ठीक से नहीं हो पा रहा। बात इंटरनल है, मेरी कंपनी से परटेन करती है, प्लस ये मेरी कंपनी का एक नेगेटिव पॉइंट है। तो अगर इंटरनल है और नेगेटिव है तो ये मेरी एक वीकनेस है जिसको मुझे दूर करना होगा, मुझे एड्रेस करना होगा कि मेरी आखिर रिसर्च वाली टीम जो है वो स्लो प्रोग्रेस क्यों कर रही है, यानी कि ये वीकनेस ही है। फिर लिखा हुआ है extensive research knowledge of employees, extensive research knowledge of employees, मेरे जो वर्कर्स हैं उनकी रिसर्च की नॉलेज बहुत ज़्यादा है। तो अगर मेरे वर्कर्स की रिसर्च की नॉलेज बहुत ज़्यादा है तो ये तो एक इंटरनल बात है और एक पॉजिटिव बात है, तो इसको स्ट्रेंथ्स में जाना चाहिए, ये मेरी एक स्ट्रेंथ है। इसके बाद है strong growth potential of the industry. जो इंडस्ट्री है ना उसमें बहुत पोटेंशियल है ग्रो करने का, एक एक्सटर्नल बात है, फर्म या कंपनी की बात नहीं हो रही है, इंडस्ट्री की बात हो रही है। इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है चीज़ों के ग्रो होने का, और पोटेंशियल ग्रो होने का मुझे भी फ़ायदा देगा। मैं जब इस इंडस्ट्री में काम करूँगा तो मुझे भी उसका रिवॉर्ड मिलेगा, मुझे भी उसका फ़ायदा मिलेगा, यानी कि ये एक एक्सटर्नल बात है, ठीक है ना, एक एक्सटर्नल बात है और ये एक्सटर्नल बात भी है और मेरे लिए पॉजिटिव भी है, ठीक है ना। देखिए मैं यहाँ पे शायद लिखना भूल गया, एक्सटर्नल प्लस पॉजिटिव मैंने अभी तक मेंशन नहीं किया। एक्सटर्नल प्लस पॉजिटिव क्या बनता है? एक्सटर्नल प्लस पॉजिटिव जो है वो एक अपॉर्चुनिटी बनता है, ठीक है। तो ये अपॉर्चुनिटी है। अच्छा, उसके बाद फिर अगला क्या है? Poor record of converting research projects into new product development. मेरा जो ट्रैक रिकॉर्ड है इस हवाले से कि मैं रिसर्च को नए प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं करता, वो बहुत ख़राब है, यानी कि एक इंटरनल और नेगेटिव मसला है, which means कि ये एक वीकनेस है, यानी कि वीकनेस वाले बार में आना चाहिए, ठीक है। High investment in advanced equipment, मैंने बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट एडवांस्ड इक्विपमेंट में करी हुई है। ये मेरी एक स्ट्रेंथ है कि मैंने अच्छी इक्विपमेंट्स रखी हुई हैं अपने पास जिसको मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ। ये एक पॉजिटिव और अच्छी बात है कि मेरे पास महंगी और जदीद और नए से नई इक्विपमेंट मौजूद है, मैं आराम से कोई भी रिसर्च कर सकता हूँ।
तो हाई इन्वेस्टमेंट इन इक्विपमेंट एक स्ट्रेंथ है। Patents on six products, patents on six products भी मेरी स्ट्रेंथ है। ये प्रोडक्ट और कोई नहीं बना सकेगा। अगर मेरे पास लाइसेंस है, मेरे पास पेटेंट है उस प्रोडक्ट को बनाने का, तो कोई और ऐसा प्रोडक्ट बना नहीं सकता। ये भी मेरी एक स्ट्रेंथ है। थ्रेट्स में high profit margins, high profit margins, मेरे प्रॉफिट मार्जिन्स अच्छे हैं तो ये तो अच्छी बात है। और इंटरनली मैंने कॉस्ट पर कंट्रोल अच्छा रखा होगा, सेल्स रेवेन्यू ज़्यादा होगा, इसीलिए मेरे प्रॉफिट मार्जिन्स हाई होंगे, तो ये एक स्ट्रेंथ और अच्छी बात है, स्ट्रेंथ है मेरी। फिर है strict regulation of new products, जो नई प्रोडक्ट्स हैं उसमें बहुत ही ख़ास तरह की रेगुलेशंस हैं कि उनको इस तरह के डब्बे में डालना है, इस टेम्परेचर पर रखना है, जब आप लॉन्च करोगे तो गवर्नमेंट को बताना है, ये लाइसेंस लेना है, वो लाइसेंस लेना है। तो ये तो गालिबन एक नेगेटिव सी बात हो गई इस इंडस्ट्री की, और एक एक्सटर्नल है, मेरे लिए इंटरनल नहीं है, मेरे हाथ में नहीं है, विच मीन्स कि ये थ्रेट होना चाहिए और सही जगह पर है। Recent increase in employee turnover, employee turnover का मतलब होता है कि लोग मेरी कंपनी छोड़ छोड़ कर जा रहे हो, मे बी उनको फैसिलिटीज़ अच्छी नहीं मिल रही, तनख्वाह अच्छी नहीं मिल रही है, कोई और मसले हैं, तो ये मेरी कंपनी का इंटरनल और एक नेगेटिव मामला है, देयरफॉर ये मेरी एक वीकनेस है। तो इन बेसिस पर आप ये चीज़ें आइडेंटिफाई करते हो, और अगर आप इसका आंसर देख लें तो आपने कुछ इस तरह से आंसर लिखना था, यानी कि सारी चीज़ें सही कर देनी थी।